गीता अ अठारह के श्लोक नंबर बासठ में भगवान स्वयं कह रहे हैं कि अर्जुन उस परमेश्वर की शरण में जा जिसकी कृपा से परम शांति व शाश्वत स्थान अर्थात सतलोक को प्राप्त होगा। वो परमेश्वर कौन है, कहाँ है, कैसा है, जानने के लिए कृपया अवश्य सुनिए जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज के अमृत वचन।
गरीबदास साहब जी कहते हैं, जगत का पेख ना पेखा, धनी का नाम ना लेखा। जो स्वयं आ रहा गोदी में उसका जिक्र भी नहीं, और शंकर भगवान के नंबर बने या ऐसे ही बन रहे हैं इनके नंबर सबके। जैसे ये दास श्री कृष्ण जी, विष्णु जी, शंकर भगवान, हनुमान जी और श्याम जी, इन सब के पुजारी थे। जैसे बच्चे ने तो शिक्षा में पास हो जाए वो बहुत बड़ी उपलब्धि मानी जाती है, तो वो पास हो जाते, शुक्र मना करते अपने भगवानों का। फिर रोजगार प्राप्त हुआ, सर्विस लगी, शुक्र मनाया अपने भगवानों का। संतान में हुई, उस शुक्र मनाया इन्हीं भगवानों का। अब पता चला कि ये तो कुछ दे ही नहीं सकते, ये तो पिछले संस्कार फलें थे, एज it is था, न्यू का न्यू पूर्व निर्धारित जो लिखा हुआ प्रारब्ध था वही मिल रहा था। और उस पूर्ण परमात्मा कबीर जी हमारे संस्कार भी चेंज कर देते हैं, हमारे पाप का नाश करके हमें सुखी कर सकते हैं, दुख का निवारण कर सकते हैं। ये था वो धनी। कहते हैं जगत का पेख ना पेखा, धनी का नाम ना लेखा, जो सब कुछ करता उसका जिक्र भी नहीं था। अब क्या होता है, अब गरीबदास साहिब जी ने परमात्मा के बारे में कैसा चित्रण किया है अपनी अमृतवाणी में, थोड़ा सा ये वर्णन करते हैं। परमात्मा की ये अमर वाणी है पुण्यात्माओं। जैसे यहाँ आए हुए बच्चे जो सो भी गए, छोटे छोटे बेटा बेटियां, उनके ऊपर भी ये वाणी असर कर रही है, उनके अंदर बहुत कुछ प्रक्रिया कर रही है। जैसे एक सर्प डसा हुआ व्यक्ति मूर्छित हो जाता है और गारडू एक मंत्र, एक सेंटेंस सा अपना सिद्ध कर देता है, उस मंत्र को बार बार बोलता रहता है उस शरीर के ऊपर, वो ना वो, वो तो अचेत पड़ा है, और उसके बोलने से, उस वाणी के मंत्र के प्रभाव से वो विष रहित होकर के सचेत हो जाता है।
और ये वाणी तो सब सिद्ध है परमात्मा सतपुरुष की, और हमारी आत्मा असंख्य जन्मों से सनी पड़ी है इन पापों से। प्रारब्ध के पाप भी बिना गिनती के हैं, और इस वाणी के रह रहकर पाठ सुनने और सुनाने से करने से ये आप किसी का ना भी समझ में आती, पशु पक्षी चींटियों पर भी असर करेगी और इन बच्चों पर जो इन पर और शीघ्र करेगी, क्योंकि ये मनुष्य जीवन प्राप्त है। और ये जितने भी पशु पक्षी हैं, जीव जंतु, पेड़ पौधे, घास फूस, ये सभी जीव हैं, ये अपना कर्म भोग रहे हैं। इनके ऊपर भी परमात्मा की यह अमर कथा असर करेगी, इनको शीघ्र अब मनुष्य जीवन मिलना शुरू हो जाएगा। और कलयुग में जहाँ जहाँ इस मालिक की वाणी का प्रचार इब तक ढूंढा ठाओगा परमात्मा, क्योंकि मोबाइल बनवा दिए दाता ने, इसी चिप बनवा दी, इसमें चालीस घंटों का satsang अमरवाणी आ जाती है। और जहाँ भी कोई बच्चा जैसे यहाँ देखता है दास कोई बेलदारी कर रहा है अपना, यहाँ कोई सेवा करने आ रहे हैं, मोबाइल चल रहा है, काम कर रहे हैं, खेतों में भी अपने जेब में मोबाइल चल रहा है और काम कर रहे हैं, वाणी वहाँ भी चल रही है, सुन रहे हैं, मंत्र चल रहे हैं। तो जहाँ जहाँ ये वाणी फैलेगी उन सब का उद्धार होगा, इस सत्कर मान लेना, और मनुष्य जीवन प्राप्त होगा। आधे से ज़्यादा संस्कार इनके खत्म हो जाएंगे उनके भी, और तुरंत मानव शरीर प्राप्त कराना शुरू कर देगा, क्योंकि हम सभी उस परमात्मा के बच्चे हैं और उस परमात्मा ने सभी के ऊपर रहम है, सभी के उद्धार की चिंता है, किसकी किस प्रकार होगी, किसकी किस प्रकार होगी, वो सब अब परमात्मा ने सारे फार्मूले लगा देने हैं, क्योंकि अब ये वो मोक्ष समय आ गया जो परमात्मा। तो कहने का भाव दास का ये है कि इस अमर वाणी ने जितनी बार सुना उतना ही थोड़ा, और परमात्मा की कथा को सुनने में आपकी इतनी रुचि रहनी चाहिए जैसे आप सुबह आहार करते हो और शाम को फिर उसी भूख लगती है तो आप स्वस्थ हैं। और यदि आपको कुछ अरुचि बनती है भोजन में तो समझो आपके कोई ना कोई शरीर में रोग स्टार्ट हो गया है। अब उसका इलाज क्या है, उपचार क्या है? भूख ना लगे तो कोई टेबलेट लेनी पड़ेगी, कोई रोग है तो कड़वी औषधि खानी पड़ेगी, तब भूख लगेगी। तो अब ये परमात्मा की कथा वाणी ये दोनों काम करेगी, आत्मा की खुराक भी है और ये रोग नाशक भी है।
इसमें जिस व्यक्ति को ये अरुचि होती है कि ये तो कई बार सुन ली, तो समझो उसका कोई पाप कर्म जोर देगा। अब कोई करड़ा पाप आ लिया। तुलसी पिछले पाप ते हरिचर्चा ना भावे, और जैसे जबर के वेग ते भूख विदा हो जावे। किसी व्यक्ति को मलेरिया जबर हो गया हो और उसको भूख नहीं लगती, काजू किशमिश सेब संतरे रोटी प्रतिदिन जो आहार करते हैं वो भी कड़वी लगती है। रोटी कड़वी नहीं, मनुखा दाख कड़वी नहीं, उस जवर ने उसके शरीर की व्यवस्था इतनी बिगाड़ दी कि स्वादिष्ट वस्तु भी उसको कड़वी लग रही है। उसका ट्रीटमेंट क्या है? कुनीन खानी पड़ेगी, कड़वी जीभ पर भी ना रखी जाए, इसी कड़वी, और फांकी मारनी पड़ेगी, तब वो जवर उतरेगा। और जवर उतरेगा तो भूख फिर स्टार्ट होएगी और फिर ऐसी भूख लगेगी। बुखार उतरने के बाद इतनी गजब की भूख लग करे, घर के भी न्यू क्या करें, घनी रोटी ना खावा कदे फिर बीमार हो जा। तो पुण्यात्माओं, प्रथम बार जो satsang सुनता है उसने अरुचि सी बनती है, कदे सुना नहीं, कबीर भगवान बताओ हमने तो ये कदे सुना नहीं, तो ये उसका जवर है, मलेरिया हो रहा उसका। और कुछ एक ना वो भी चर्चा अच्छी ना लगती भगवान की, रागनी कितनी सुन ले, फिल्मी गाने तो रात में भी सुने जा, और ये ना अच्छी लगती, तो उसके पाप कर्म के कारण उसकी आत्मा मूर्छित हो रही है, वह ग्रस्त है उस जवर से, पाप के जवर से। और पाप कटेंगे इस अमृत की वाणी, अमृत वाणी के ट्रीटमेंट से। और फिर वो व्यक्ति हिम्मत सी करके ये वचन सुन ले भगवान के satsang के, ये फांकी मार ले, और पांच चार satsang ना चाहते हुए भी सुन ले। जैसे ये गोलियां कोई खाकर, बट्टी जो खाकर राजी है कोई, पर हंगासा करके खानी पड़ती है और फिर रंग लाती है, बुखार उतार देती है। बुखार उतरते ही फिर वो रोटी इतनी स्वादिष्ट लगती है कि सूखी खा जा, सब्जी की भी आवश्यकता नहीं। अपने आत्माओं ये दास देखता है, गांव-गांव में घर घर में जा कर के दास ने परमात्मा के ये अमृत वचन सुनाए। पहले तो परिवार का एक सदस्य किसी के कहने से दास के पास आया, फिर पाठ रखवाया। घर जाते थे तो घर वाले उनके सारे नो कड़वे कड़वे देखा करते, यू कौन आ गया, यू के करेंगे फंड हमारे घर पे। और जब सुने थे satsang तीन दिन सामने बैठ कर ना सुने थे तो हम माइक लाया करते छत पे, सुन इन्होंने इनने भी सुनना दिया। वो अपना बैठ के कितना न कितना जरूर सुनते, कोने में, कमरे में, बाहर भीतर। तो ये तो इसे वचन है, उसकी उतार देंगे बुखार को।
अगले दिन तो वो satsang सुनने के लिए सामने बैठ जाते थे। और फिर वही व्यक्ति जो सुनना भी पसंद नहीं करते थे, सौ सौ किलोमीटर जाकर satsang सुनने आया करते। वह भूख जागी उनके, वह पाप कट गए, वह बुखार उतर गया पाप कर्मों का। इस वाणी में इतनी प्रबल शक्ति है, भगवान की वाणी है, कबीर भगवान की गॉड गिवन है। गरीबदास जी को दी, उन्होंने आगे लिखवाई, भगवान का दिया हुआ ये वो मंत्रित ग्रंथ है। अब परमात्मा की थोड़ी सी वाणी सुनाते हैं, फिर हम उस कंसेप्ट पर आएंगे कि परमात्मा जब शिशु रूप धारण करके आता है, कंवारी गाय का दूध पीता और नहीं पीता वो। ये गुण कौन से भगवान में है जो वेद बताते हैं, ये फिर कंसेप्ट हो जाएगा। वेद जो बताते हैं ही is God, जो वेदों में वर्णित है वो है पूर्ण परमात्मा। और वो लीला की किसने, वो हम उनकी लीलाओं से पता लग जाएगा। श्री राम को हम भगवान मानना थे वह देख लियो, श्री कृष्ण ने मानना थे उनमें देख लियो, जब लीला पा जाता है। और कबीर साहब की लीलाओं में जो के तो विद्यमान आपको दिखाएंगे, 600 वर्ष पहले लिखे हुए, और वेदों में आप पढ़ ही रहे हो। अब देखना, अब सुनाते हैं आपको। जब नीमा ने, जब नीमा ने परमात्मा को गोदी में लिया, ओए होए पुण्यात्माओं, जिस परमात्मा के लिए मंसूर जैसे महापुरुष ने अंग अंग कटवा लिया, लेकिन भगवान का मार्ग छोड़ा नहीं। और शेख फरीद जैसे महापुरुष ने कुएं में लटक कर जीर्ण शीर्ण कर लिया शरीर को मालिक को पाने के लिए। गोपीचंद और भरतरी जैसों ने राज त्याग दिया भगवान को पाने के लिए। और वो परमात्मा एक सहज स्वभाव से और उस पुण्यात्मा के सीने से लगा हुआ बालक रूप में, अब पुण्यात्मा बर्फ के डले पर, बर्फ की डली पर, सिल्ली पर स्वाभाविक हाथ टिक जावे तो भी उसका स्वभाव है ठंड करने का, और आसपास रखी हो तो भी उसकी, उससे एक ठंड की लहर निकलती है। तो ये सुखदाई परमात्मा है। जब आत्मा के निकट आ जाता है उसके पाप दूर भाग जाते हैं, निष्क्रिय हो जाते हैं उस समय। अब गरीबदास साहब जी क्या बताते हैं उनकी अमृत वाणी में, परमात्मा से प्राप्त वाणी में आपको सुनाते हैं। चौरासी बंधन कटे किन्नी कल्प कबीरे, भवन चतुर्दश लोक सब भाई टूटे जम जंजीरे। अंत कोट ब्रह्मांड में वो बंदी छोड़ कहाए, सो तो एक कबीर है जननी जने नमाए।
सेवक हो के उतरे इस पृथ्वी के माही, जीव उदाहरण जगत गुरु बार बार बलि जाही। जल थल पृथ्वी गगन में, जल थल पृथ्वी गगन में ये बाहर भीतर एक, पूर्ण ब्रह्म कबीर हैं ये अवगत पुरुष अलेख। सेवक हो के उतरे इस पृथ्वी के माही, जीव उदाहरण जगत गुरु बार बार बलि जाही। अपने आत्मा हमने भगवान सुना था पर उसके गुणों से परिचित भी थे, लेकिन ये देखा नहीं था, सुना कहीं कभी नहीं सुना था कि वो भगवान ऐसा है। अब पता चला कि वो परमात्मा जो हमारा भगवान है वो हमारे लिए कितना दुखी है, अब कितना कष्ट उठाता है। जिसका बच्चा कुमार्ग पर चल पड़ता है, शराब पीता है, सुल्फा पीता है या कोई और चोरी ठगी करता है, बकवादों में बढ़ गया है, वो माता पिता उस बच्चे के पीछे पीछे फिरा करें, कभी इसको सोधी आ जा और हमारे पास लौट आवे, बुराई छोड़ दे, तो अपने बच्चे को फिर वो सर्व सुख देने की चेष्टा करते हैं। तो हम बिगड़ गए और बिगड़ के इस काल के साथ आ गए, इसने हमारे साथ यहाँ हमारे को दोनों बुरे काम में पला दिया। अब पिताजी आते हैं वहाँ से, हमारे दुख को देखकर किसी प्रकार ये मुझे पहचान लें और उस सुख से इन्हें परिचित करा दूं जिस फिर ये वहाँ चल पड़े सारे। अब सारे ब्रह्मांडों का रचनहार और यहाँ एक, एक झोंपड़ी में आकर बैठ गया और कपड़ा बुनाए। कहते सो छल छिद्र मैं करूं अपने जन के काज। और सारे ब्रह्मांडों का संचालन वहीं से रिमोट से कर रहे थे, काशी की कुटिया से। अब क्या बताते हैं गरीबदास साहिब जी, सेवक होकर उतरे, एक दास बनकर आए इस पृथ्वी के माँ, और किस लिए? जीव उद्धारण जगत गुरु, जीवों का उद्धार करने के लिए। जगत गुरु माने सबको ज्ञान देने के लिए, सबके ज्ञानदाता यानी जगत गुरु, सबको, सबको सतमार्ग बताने वाला परमात्मा एक दास बनकर, सेवक बनकर, जुलाहा बनकर। अपनी वाणी में देखो परमात्मा ने सब जगह दास शब्द प्रयोग किया, कबीर दास, कबीर दास। और ये हमारे लिए भाई अड़ा आंडी पाके पार नहीं पड़े। या तो दास बनोगे, नम्र होगे तो मैं निकट आ सकूंगा, ये नियम है मेरा।
जैसे रावण ने भक्ति बतेरी की, आप नहीं कर सकते ऐसी भक्ति। रावण ने भक्ति की, यहाँ से काट के चढ़ा दिया, किया वैसा मिल गया, लेकिन आधी नी ना आई। कहते हैं बिन आधी नी के, कहते हैं आधी नी के पास है ये पूर्ण ब्रह्म दयाल, मान बढ़ाई मारियो बेअदबी सरकाल। फिर कहते हैं विभीषण का भाग बडेरा, दासातन आया तिस नेरा, दासातन आया बेसवे बीसा, ताको लंक दई बख्शीसा। तो उसने जैसे विभीषण के अंदर दास भाव था, वो कबीर परमेश्वर जो मुनिंद्र नाम से आए हुए थे उनका शिष्य था। और रावण में एक अहंकार था, उसमें दास भाव नहीं था, उसका सर्वनाश होया। तो यहाँ ये शिक्षा दे रहे हैं कि भाई तुमने नम्र बनना पड़ेगा, मुझे बुलाने के लिए, मुझसे लाभ लेने के लिए। यहाँ पर अहंकार नहीं चलेगा। कभी यो मन पापी अभिमान करने की चेष्टा करे तो याद रखे हमारे भगवान भी किस तरह रहा करते थे। कोई दानक है, कोई ढेड है, कोई दुलाह है, कोई बुंडा कहे, कोई गुंडा कहे, लेकिन सबकी सहन करते हुए अपने उद्देश्य को पूरा कर रहे थे। आप जी ने भी ऐसे ही करना है। कहते हैं मान अमान करो को ना कोई, मम संत शरण और जगत जान छोई। जब आप, कबीर साहब कहते हैं मेरे संत की जब शरण में तुम आ जाओगे तो आपका चाहे कोई अपमान करे, यानी समाज वाले, संसार वाले, और चाहे आपका आदर करें, उनकी तरफ नहीं देखना, आपने अपना उद्देश्य याद रखना। तो यहाँ कहते हैं सेवक होकर उतरे इस पृथ्वी के माँ, और जीव उदाहरण जगत गुरु बार बार बलि जा, बालक बन के आगे। फिर क्या कहते हैं, काशीपुरी कष्ट किया ये उतरे अदर अधारे, मोमिन को मुजरा हुआ वह जंगल में दीदारे। मोमिन मुसलमान दुलाहे को जंगल में मिले परमात्मा। और कैसा रूप था उस मालिक का, शिशु का, कोट किरण शशि भाने सुदिए आसन अदर विमाने। वहां SATLOK में तो परमात्मा के एक रोम कूप में करोड़ सूर्य करोड़ चंद्रमा मिला दे, ऐसा रूप है। लेकिन यहाँ हल्का तेज पुंज का रूप बनाकर आए हुए थे। कोट किरण शशि भान, शशि माने चंद्रमा, भानु माने सूर्य, करोड़ कोटि, कोटि किरण शशि भान सुदिए आसन अदर विमान। अधर माने ऊपर तो मालिक का ऐसा शरीर है, और नीचे परसद पूर्ण ब्रह्म को शीतल पिंड और प्राणी। पूर्ण परमात्मा को सीने से लगा रखा था, छू रखा था उसने नीमा ने, कहते उसकी कति आनंद काया होगी थी, शीतल पिंड पिंड और प्राण।
गोद लिया मुख चूम करे हेम रूप झलकंते, जगर मगर काया करे दमक पदम अनंते। गोद लिया मुख चूम के बालक का, उस परमात्मा का गोदी में लेकर सीने से लगावे, मुख चूमे और शुक्र मनावे। हेम रूप झलकंत, हेम माने बर्फ कैसी सफेद सफेद शरीर था मालिक का, बर्फ जैसा। जैसे कोई कपड़ा खरीदने जाते थे ना सफेद, तो उसको कहते थे दुकानदार को, भाई सफेद देना, स्नो वाइट हो, स्नो वाइट यानी बर्फ के साथ सफेद। तो वो यहाँ परमात्मा के विषय में गरीबदास साहब कहते हैं कि हेम यानी हेम रूप झलकंत, उनका शरीर रूप बर्फ जितना सफेद था, स्नो वाइट था। और जगर मगर काया करे जणु दमके पदम अनंत, ऐसे शरीर से नूर निकल रहा था परमात्मा के, झिलमिल झिलमिल हो रही थी उस समय। फिर अपना सेट कर लिया। काशी उमटी गुल भया वहां मोमन का घर घेरे, कोई कह ब्रह्मा विष्णु है, कोई कह इंद्र कुबेर। नीरू कहने लगे अपनी पत्नी से कि तू इसने यहीं रख दे, हम साथ नहीं ले जाएंगे। पहले हम हिंदू थे, हमें मुसलमान बना दिया, हिंदुओं से परिचय रहा नहीं, लिंक रहा नहीं, मुसलमानों से इतना संबंध हमारा है नहीं, हमारा कोई नहीं इस नगरी में। लो, लोग पूछेंगे, जनता पूछेगी कहाँ से लाए, हम कहेंगे कमल के फूल से, और वो हमें प्रताड़ित करेंगे, कहेंगे तुम झूठ बोलते हो, कमल के फूल पर कभी बालक रुक सकता है, और वहाँ कहाँ से आ गया, इतने गहरे पानी में माँ कैसे छोड़ आई इसको, झूठ बोलते हो, ये है रो, और हमें देश निकाला दे देंगे, बच्चा भी छीन लेंगे, नीमा तो इसको रख दे। नीमा बोली मैं नहीं रख सकती, इस बच्चे ने ना जाने के जादू कर दिया मेरे पे, मैं मर जाऊंगी, प्राण त्याग सकती हूँ, पर इसको नहीं छोड़ूंगी। अब नीरू ने सोचा कि यह कति अंधी होगी, आगा पीछा नहीं देखती, और इसको मैंने घना प्यार दे दिया, क्योंकि संतान ना होने से मैं इसकी सब बातें मानता रहा, ये अनाड़ी बन गई और ये आने वाले संकट से परिचित नहीं है, इसलिए अपनी पत्नी से कहा कि आज मैं तेरे थप्पड़ मारूंगा। पहली बार हाथ किया अपनी पत्नी की ओर उसने, या रख दे इस बच्चे को यहाँ पर। उसी समय परमात्मा बोले कि नीरू मैं तुम्हारे लिए आया हूँ, ले चलो मुझे, कोई कुछ नहीं कहेगा तुम्हें। अब उन्होंने सोचा बालक बोल पड़ा कि मेरा इसमें फरिश्ता हो कोई हो, कोई देवता आ गया हो चुप, या कोई भूत प्रेत हो, डर गया। आगे आगे हो लिया चुप करके, घर पर आ गए। घर आकर देखा इतना सुंदर बालक की तो देखा ना सुना।
यहाँ तक लिखा गरीबदास जी ने कि गीत गा, गाती आओ थी औरतें, टोल के टोल, झुंड के झुंड, लड़के को देखने के लिए। हर न्यो भूल गई, न्यो तो पता लगा वहां से मिल गया, पर विरोध नहीं करा। मालिक को कहते सतगुरु दो चाहे सो कर ही। अब वहां कहते जो भी देखे वो ही अपने अपने हिसाब से परमात्मा ने आंख है। जैसे क्या करना, कोई बच्चा पैदा हो जाता तो न्यू क्या करेंगे, इसके मामा पर शकल जा है इसकी। दूसरी न्यू कहेगी ना इसके काका ते मिल रहा है, कोई भाई तो बतावेगी, कोई किसे ते। तो इसी प्रकार अपनी अपने आइडिया देने लगे काशी के व्यक्ति। उसके विषय में गरीबदास साहब जी क्या बताते हैं। काशी उमटी गुल भया, गुल माने शोर हो गया सारे नगर में। मोमन का घर घेरे, कोई कहे ब्रह्मा विष्णु है, कोई कहे कुबेर। परमात्मा उस बालक को कहते, कोई तो कहे ब्रह्मा का रूप है, कोई कहते विष्णु का ज्यों का त्यों जागता रूप है, कोई कहे शिवजी जैसा सुंदर है, और कोई कहे इंद्र का रूप है, कोई कहे कुबेर धन का देवता आ गया ये तो दिखे है, कोई कहे वरुण धर्म राय है, कोई कहते है ईसे, सोलह कला सुभान गति, कोई कहे जगदीश। भक्ति मुक्ति ले उतरे, भक्ति मुक्ति लेकर उतरे, और मेटन तीनों ताप। एक मोमन कर डेरा लिया, कहे कबीरा बाप। परमात्मा के विषय में गरीबदास साहब कहते हैं कि भक्ति और मुक्ति लेकर अवतरित हुए मालिक यहाँ पर उतरे, और मेटन तीनों ताप, हमारे सब दुख दूर करने के लिए आए थे। और एक मुसलमान जुलाहे के घर पर डेरा लिया, उसको बाप कहे भगवान। अपने आत्माओं कलेजा मुंह को आता है दास का, जब परमात्मा की ये स्थिति सामने घूमती है। हम कितने दुष्ट हैं, कितने नीच हैं, हम अपने परमात्मा को ना पहचान कर काल के जाल में जानबूझकर फंसे पड़े हैं। वो हमारा पिता है, हमारे लिए भटक रहा है। यू काल कभी भी ना आता, हमने संभालन कोई मरो चाहे जियो, किसी का आंख फूटो चाहे किसी की बेटी मरो चाहे बेटा मरो, क्योंकि ये हमारा नहीं है। हमारा तो कबीर साहब है, और वो हमारे वो हमारे पीछे भटक रहा है। इस काल ने हमारी बुद्धि भ्रष्ट करा दी अज्ञान से कि कबीर तो भगवान हो ही नहीं सकता। और इन औरों को जिनको हम भगवान मान रहे वो किसने बनाया भाई? कहीं तो इतिहास दिखा दो उनका कि तो वो भगवान की संज्ञा में हो। भगवान किसे कहते हैं?
श्रीमद् भगवद गीता अध्याय नंबर पंद्रह के श्लोक नंबर एक से चार में बताया, उल्टा लटका हुआ संसार रूपी वृक्ष है, इसके ऊपर को जड़ है, वो तो मूल मालिक समझो, तीनों गुण रूपी शाखा है। सोलह और सत्रह श्लोक में पंद्रहवें अध्याय में तीन पुरुष बताए, सर पुरुष और अक्षर पुरुष। सर पुरुष और अक्षर पुरुष ये दोनों नासवान, इनके अंतर्गत जितने प्राणी वो भी नासवान, जीवात्मा किसी की नहीं मरती, वो तो अंडरस्टूड है। सत्रहवें श्लोक में कहा कि उत्तम पुरुष है तो अन्य परमात्मा इति उदाहरते। उत्तम पुरुष श्रेष्ठ परमात्मा तो अन्य ही है, वो कौन है? आठवें अध्याय के एक श्लोक में अर्जुन ने पूछा परमात्मा आपने सातवें अध्याय के उनतीसवें श्लोक में गीता जी में कहा, वो तत्ब्रह्म को जानकर सारे अध्यात्म से परिचित व्यक्ति सब कर्मों को समझ कर केवल जरा और मरण से छूटने का ही प्रयत्न करता है, यहाँ की किसी वस्तु की इच्छा नहीं रहती उसकी। तो किम तत्ब्रह्म, वो तत्ब्रह्म क्या है? आठवें अध्याय के प्रथम मंत्र का उत्तर उसने तीसरे श्लोक में दिया आठवें अध्याय के, कि वो परम अक्षर ब्रह्म है, वो गीता ज्ञानदाता से अन्य है। परम माने श्रेष्ठ, सबसे श्रेष्ठ। पंद्रहवें अध्याय के सत्रहवें श्लोक में उसी परम अक्षर ब्रह्म के विषय में कहा है कि उत्तम पुरुष है, उत्तम पुरुष श्रेष्ठ परमात्मा तो अन्य है, किससे? सर पुरुष और अक्षर पुरुष से, सोलहवें श्लोक में जो वर्णित है। और वही परमात्मा कहाता है। परमात्मा जो श्रेष्ठ भगवान, जो किसी को दुख नहीं दे केवल सुख दे, उसको भगवान कहते हैं, स्वामी कहते हैं। नहीं तो कसाई भी स्वामी है अपने बकरियां का, पर वो सुखदाई नहीं है। तो इस प्रकार ये काल हमारा स्वामी बना हुआ है और हमें बकरे समझ रहा है ये, हम इसको स्वामी मान रहे हैं, प्रभु मान रहे हैं अपना। हमारा स्वामी तो सतलोक में है और वो यहाँ हमारे लिए भटक रहा है, आता है। वो परमात्मा है, वो दुख नहीं देता किसी को। अब यहाँ के भगवानों को आप देख ले, कपिल मुनि जो है, कपिल ऋषि, ये यहाँ के चौबीस अवतारों में से एक है कपिल भगवान। और सगड़ राजा के साठ हजार पुत्र थे। वो अपना पृथ्वी पर किसी ने बता दिया, वो यज्ञ करें थे, किसी ने बता दिया कि एक तालाब बनवा दे, एक बगीची बनवा दे, एक कुआं बनवा दे, तो उसको एक अश्वमेध यज्ञ जितना पुण्य होता है। तो उनका ऐसी शरण उठी, साठ हजार थे, लाग गए सारी पृथ्वी में खड़े खोदन। पृथ्वी गई विष्णु भगवान के पास और उससे कहा कि भगवान मैं तो जिला वतन कर दी, और किसने कर दी कि साठ हजार सगड़ के पुत्र हैं, सारी खोद गिरी उन्नत में।
तो विष्णु भगवान बोला जाओ मैं करता हूँ व्यवस्था इसकी। वो वापस आ गई। एक देवी है, प्रत्येक ग्रह के, प्रत्येक पृथ्वी की, सब समुद्र के अलग अलग इन्होंने देवता डिस्ट्रीब्यूट कर रखे हैं। तो पृथ्वी देवी वहां गई। उधर से एक विष्णु ने क्या किया कि इंद्र को कहा कि तेरी गद्दी खतरे में है और साठ हजार सगड़ के पुत्र हैं, वो ऐसे ऐसे यज्ञ कर रहे हैं, अब तू देख ले, जब उनकी यज्ञ पूरी होगी तो तेरी गद्दी छीन कर उनको देनी पड़ेगी। अब वो क्या करती थी, उन्होंने घोड़ा रखा हुआ था, उस घोड़े के गले में पंपलेट टांग रखा था कि हमारे मार्ग में जो बाधा करे युद्ध के लिए तैयार हो जा, हमने को रोक कर नहीं। अब वो श्याम ने सारा दिन खोद पाड़ के थक कर सो गए, वो घोड़ा बंध रहा था। अब इंद्र ने भेजे अपने दूत, वो घोड़े को खोल के और कपिल मुनि की जांग के बांध आए। वो तपस्या करे था, काफी वर्षों से बैठा था और उसकी आंखों की पलक भी जमीन पर टिकी हुई थी। अब वो ध्यान मग्न था, उसकी जांग के घोड़ा बांध आए। अब उस घोड़े की तलाश करी, वह किसने पकड़ लिया। सुबह उठे जब वो सारा लाबड़दा चल पड़ा, घोड़े की पेड़ देखता देखता ऋषि के बांध रखा जांग के, क्योंकि बिना खाए पिए शरीर सूख के जैसे इस वट वृक्ष की पीपल की जड़ दिखा कर माटी तो बाहर नारी नारी नू ऐसे वो टांग हो रही थी, उनमें रस्सा बांध आई। अब इन्होंने जाकर क्या देख किया कि उसके आंखों में भाले ला दिए, नू भाले नोकीले वो भाले एरो नो सोच के कि यू और हमारे घोड़े ने बांधे बैठा देख, उसके भाले चबो दिए दोनों तरफ से और कहा उठो पाखंडी, खड़ा हो युद्ध कर हमारे साथ। अब उसका ऋषि का हुआ दर्द कसूता न क्यों हमने जोर तो हमारे गच दे ही, और वो एकदम क्रोध हुआ, उसने ऐसे वो उठा दी पलक, वो तो एटम बम बना बैठा था, न्यो कर दी, वो सारे साठ हजार के साठ हजार जल गए, अग्निबाण छूटे उसकी आंखें से, साठ हजार मार डाले उस कपिल मुनि ने, उनके भगवान ने। और कपिल भगवान कहे इसने, श्री कृष्ण जी का इतिहास देख ले कितने मारे, श्री राम का इतिहास देख ले, और इस परमात्मा का इतिहास देख लो, जब कीड़ी बीमारी होता है कितना जुल्म ढाई परमात्मा के, कभी किसी को बद्दुआ नहीं दी मालिक ने, क्योंकि किस
rampal ji maharaj की।
अब इसको पता किसने मारूं, सब मेरे ही तो हैं, अपने के मारे जाकर किसी पे। अब आपने ऋग्वेद में पढ़ा, वो सहनशील है, वो कबीर देव सहनशील है, परमात्मा वही है सहनशील। देख लो इतिहास किसी के आज तक। तो वो परमात्मा इति उदाहरत है, वो परमात्मा भगवान कहाता है। तो ये, ये हमारे परमात्मा है, हमारे भगवान है, हमारे लिए भटक रहे हैं। ये सुख सुख देते हैं, दुख नहीं देते। सतलोक में जब चले जाएंगे वहाँ दुख नाम की वस्तु नहीं है। तो अब हम उसी उस पर आते हैं। अब 25 दिन के हो गए परमात्मा, ना दूध पीवे ना अन्न खावे, दूध न पीवे ना अन्न भखे, नहीं पालने झूलनते। माँ, माँ ही पालने झूलंत, माँ ही यानी पालने में झूलंत। अदर अमान ध्यान में वो कमल कला फूलंते। अब क्या बता रहे हैं कि ना दूध पीवे ना अन्न खावे, और शरीर ऐसे प्रोग्रेसिव था, ऐसे बढ़ रहा था जैसे कमल बढ़ा करे। कमल के फूल, कमल का पौधा किसी जल में तो होता ही है वो, वहाँ कितना पानी चढ़ जा, एकदम पानी चाहे फ्लड टाइप भी आ जा, वो साथ की साथ ऊपर चढ़ता चला जाता है, इतना नीचे से इतना प्रोग्रेस कर जाता है। तो यहाँ लिखा कि वो कमल कला फूलंत, फल फूल तो ऐसे रहा था परमात्मा जैसे कमल रोज बढ़िया करे, लेकिन कुछ खा पी नहीं रहा था। तो उस मुंह बोली माता को चिंता बन गई और उसने भी अन्न पानी त्याग दिया। दो दिन प-, एक दो दिन पहले, 25 दिन का जब हुआ तो एक दो दिन पहले उसने भी अन्न पानी त्याग दिया माई ने कि हे भगवान अब ये लड़का मरेगा, हे शंकर भगवान इससे अच्छा ना देते तो सब्र हो जाता रो पीट के, अब साथ मैं मरूंगी, मैं जी नहीं सकती, इस दुख को सहन नहीं कर सकती। अब परमात्मा ने सोचा है बुढ़िया मरेगी। शिव जी को प्रेरणा करी, कहते करे करावे साइया मन में लहर उठा और दादू सिर दर जीव के आप बगल हो जा। शिव जी का प्रेरणा कर दी, रिमोट दाब दिया, उसने देखा कौन कौन रो रहा है तुझे याद करके, ना तो दुनिया न रोए है। वो प्रेरणा मालिक की साधु रूप बनाकर आए मिनटों में यहाँ पर और पूछा माई क्या बात है, क्यों रो रहे हो?
माई ने कहा बाबा जी आप भी रो पड़ोगे, मेरे दुख न मत सुनो। शंकर भगवान ने कहा माई फिर भी कहते अपना दुख बता दे तो हल्का हो जाता है, आप बताओ तो सही। फिर उसने सारी कथा बनाई, बताई कि हम निसंतान थे, एक दिन भगवान शंकर को याद किया था सच्चे दिल से, मेरे मालिक ने कमल के फूल पर एक बालक दिया था, अब 25 दिन हो गए ना कुछ खाता ना पीता, अब यही प्रार्थना कर रही हूँ कि या तो मुझे ये देना नहीं था भगवान, अब ले क्यों रहे हो, अगर यदि ये मर गया तो साथ ये प्राण साथ जाएंगे आज मेरे, मैं न्यो रो रही हूँ। तब शंकर भगवान ने कहा साधु वेश में कि दिखा माई तेरे बेटे को। वह लाई उठा के और सोचा महात्मा के चरणों में डाल दें, कुछ ये दुआ दे दें, आशीर्वाद दे दें, ये रोटी कुछ खा ले मेरा पुत्र। कबीर परमात्मा को नीचे डालना चाहा चरणों में श्री साधु रूप खड़े शिव जी के, वहां से माई के हाथ से उठा और शिव जी के सिर के बराबर पैरेलल हवा में स्टेबल हो गया परमात्मा, छोटा सा बालक। और जब शिव जी ने ऐसे हाथ किया तो उसके हाथों में आ गया गोदी में, और कहते नजर नजर से मिल गई जब किया ईश प्रणाम। और शंकर भगवान की दोनों की आपस में जब नजर में नजर मिली, जब कहा कि ये कहा माई यू बालक मरण का कोनी, इसकी तो रेखा बता रही है तो बहुत लंबी आयु है इसकी। अब वह माई ने बोली बाबा जी ये सूखी सांत्वना का मेरे असर ना हो, अब मेरे तो मैं तो जब मानू जब ये दूध के मैं पी खा लेगा। तब परमात्मा ने कहा शिव जी एक कुंवारी गाय मंगा ले और उसके कमर पे हाथ रख देना, वह दूध देवेगी। उसी समय ऐसा ही किया गया। नीरू को बुलाया, नीरू भाग कर लाया, एक कुंवारी गाय लाया जिसको जिसने कभी टच भी ना की हो सांड ने उसको। कुंवारी तो आम आदमी समझता है गाय। वो बछिया लेकर आए, शंकर भगवान ने थपकी मारी, वह दूध देने लागी। अपने आप सतन चल पड़ा। एक कोरा बर्तन लाए थे, मंगाया था कुमार से, वो नीचे रख दिया धो के, वो भर गया। जब आप बंद हो गया और कहा माई अब ले। जब परमात्मा ने गट गट दूध पिया, जब उसका सब्र हुआ। बोलो सतगुरुदेव की जय।
छोड़ सतगुरु रामपाल जी महाराज जी की जय।
अपनात्मा गरीबदास जी ने क्या बताया है? शिव उतरे शिवपुरी से, अवगत बदन विनोदे, महके कमल खुशी भये लिया ईस को गोदे। उस परमात्मा को अपनी गोदी में ले लिया कबीर भगवान को। नजर नजर से मिल गई किया ईस प्रणामे, धन मोमिन धन पूर्णा धन ये काशी गाम। शिव भगवान कहते धन है तुम्हारे किस्मत, धन है इस काशी की जो ऐसा महापुरुष यहाँ पर प्रकट हुआ है। अब न्यो शिव जी ने बेरा ये हैं कौन, लेकिन वो नक्षत्र देखा करें, वो नक्षत्र शब्द इक्कीस परमात्मा के उसी हिसाब से बता दिया कि तो धन भाग इस काशी नगर के जो महापुरुष है यहाँ पर प्रकट हो गया। सात बार चर्चा करी बोले बालक बेने। परमात्मा ने कहा शिव को कर मस्तक धरा ला मोमन एक धैनु, एक धैनु, धैन, धैनु माने गाय, कि जाओ एक गाय ले आओ। अन ब्यावर को दूहत है दूध दिया तत्काल, और पीवे बालक ब्रह्म गति ता शिव भय दयाल। अब ये तो गरीबदास जी ने क्लियर किया है कि वो कौन था संत रूप में, शिव जी थे, और यही प्रमाण था कबीर सागर में। लेकिन कबीर पंथियों ने ये काल के दूत आगे बीच में, इन्होंने इसमें कुछ परिवर्तन कर दिया जो उनके समझ बाहर होगी बात, उसको अपने हिसाब से काट पीट के लिख दिया। लेकिन फिर भी सच्चाई बच गई, थोड़ी सी झलक बची हुई है सच्चाई की। अब उसकी पूर्ति के लिए परमात्मा ने, कबीर परमेश्वर ने कहा है कि गरीबदास के द्वारा मेरी महिमा की वाणी प्रकट होगी, और उसकी पूर्ति के लिए परमात्मा ने गरीबदास जी में वो पूरा ज्ञान फीड कर दिया जो गरीबदास जी ने क्लियर किया। अब दिला दिखाते हैं आपको एक झलक। अब कबीर सागर में दिखाते हैं उस परमात्मा की 600 वर्ष पहले की हुई लीलाएं, और आज वेद बताएंगे वही है भगवान। देखिएगा कबीर सागर, ये है कबीर सागर, खेमरा श्री कृष्ण दास मुंबई, मुंबई से प्रकाशित कबीर सागर। ये कौन है इसका शोधकर्ता? कबीर पंथी भारत पथिक स्वामी युगलानंद विहारी द्वारा पुरस्कृत। मुद्रक एवं प्रकाशक हैं खेमरा श्री कृष्ण दास, अध्यक्ष श्री वेंकटेश्वर प्रेस, खेमरा श्री कृष्ण दास मार्ग, मुंबई, मुंबई से। अब इसमें देखना, इन्होंने बतेरा खराब खराब कर दिया, फिर भी सच्चाई रह गई। ज्ञान सागर और पृष्ठ चौहत्तर पे जब बच्चा मिल गया उसको, सुन जुल्हा मन भयो आनंदा, जिमी चकोर पायो निश्चंदा, ले सुत चले हर्ष मन कीना, तासो पुन अस बोल ही दीना। सुत काशी को ले चले, लोग देखण ते आवे। गरीबदास जी ने जो बोला है वही परमात्मा की लीला में लिखा है कि लोग देखण आवे जब घर पे पहुंच गया। अन्न पानी बखे नहीं जुल्ला शोक जनावे, कुछ भी नहीं खाया पिया और दुखी हो गया। फिर गए रामानंद, इन्होंने कहा कि रामानंद जी के पास गया फिर वो नीरू। तब जुल्हा मन कीन तिवाना, रामानंद सो कही उत्पाना। मैं सुत पायो बड़ा गुणवंता, कारण कौन बखे नहीं संता। रामानंद ध्यान तब धारा, जुल्ला सो तब असत वचन उचारा। पूर्व जन्म तू ब्राह्मण जाति, हर सेवा कीन्ही भली भांति। कछु तुम सेवा हर की चूका, ताते भयो जुल्ह का रूपा। प्रीति प्रभु गए तोरी लीनी, ताते उद्धान में सुत तोय दीना। अब ये जुल्हा कहता है नीरू के हे प्रभु, मैंने जैसा किसा किया उसा पा गया, अब मैं आपके पास आया हूँ, कुछ उपाय बताओ। सो कहिए उपाय गोसाई, बालक अक्षुदावंत कुछ खाई। रामानंद अस युक्ति विचारा, तुम सुत कोई ज्ञानी अवतारा। अब जिसी बुद्धि थी रामानंद की, कहे तेरा पुत्र जो है कोई बड़ा विद्वान पुरुष है, और बछिया जाही बैल नहीं लागा, और सोले ठाड करते ही आगा। एक बछिया ले आओ जिसको बैल ने कभी टच ना करा हो, अर्थात कंवारी बछिया। बछिया जाही बैल नहीं लागा, सोले ठाड करते ही आगा। दूध चलते ही थनते दूध धरो छिपाई, अक्सुदावंत जब होवे ताको देख खवाई। और देखो ये तो इन अपना बताया कि रामानंद ने बताई नहीं, ये मिलावट है। अब यहाँ है कि जुल्ला एक बछिया ले आवा और चलो दूत कोई मरम न पावा। वो दूत कौन सा जो चला गया। चलो दूत जुल्हा हरसाना, राख छिपाई काहू नहीं जाना। और किसी का आगे नहीं बताया कि कोई ऐसे बता के गया है। अब ये दूत कौन था, अब यहाँ इन्होंने रामानंद से जोड़ दी। और लेकिन कहते हैं इतनी दगा काल की छाई, फिर भी तत्बिंदु की टेक रह जाई। ये स्पष्ट है कि जुल्हा एक बछिया ले आवा, चलो दूत को दूत कोई मरम नहीं पावा। चलो दूत जुल्हा हरसाना। वो दूत तो चला गया और बड़ा खुश हुआ जो बच्चे ने दूध पी लिया। अपने आत्माओं, ये तो कबीर सागर में आपने देखा, ये तो भगवान की लीला उस परमात्मा ने ऐसी वो करता ही है, वो कर रखी है। अरे इसकी गवाही दे रहे हैं वेद, और वेद जिसका गुण गावे ही इज गॉड, तो कबीर इज गॉड। अब दिखाते हैं, अब देखिएगा ऋग्वेद मंडल नंबर नौ ये उन्हीं निराकार बताने वालों के कर कमलों से अनुवादित है। भगवान को निराकार बताने वालों के कर कमलों से अनुवादित है। प्रकाशक हैं सार्वदेशिक आर्य प्रतिनिधि सभा, महर्षि दयानंद भवन, रामलीला मैदान, नई दिल्ली। मुद्रक हैं प्रिंस ऑफसेट प्रिंटर्स, पंद्रह सौ दस पटौदी हाउस, दरियागंज, नई दिल्ली। इसके मंडल नंबर नौ, सूक्त नंबर एक का मंत्र नंबर आठ और नौ में स्पष्ट करते हैं, आपके रूबरू कराते हैं ऋग्वेद मंडल नंबर नौ, सूक्त एक और मंत्र एक। अब यहाँ से शुरू करते हैं। इस मंत्र में देखो, आप देखोगे परमात्मा के विषय में जानकारी है। ये सोम स्वभाव परमात्मा, इनकी थोड़ी चतुरता को भी ठीक हमने समझना है। अब दूसरे में ऋग्वेद मंडल नंबर एक, सूक्त एक, मंत्र दो, एक आपने पढ़ दिया, हे परमात्मन, यानी परमात्मा की जानकारी है। अब तीसरे मंत्र में हे परमात्मन, चौथे मंत्र में हे परमात्मन, पांचवें मंत्र में हे परमात्मन, और छठे मंत्र में ऋग्वेद मंडल नंबर नौ, सूक्त एक, मंत्र छः का हे परमात्मन। अभी न लागी लो बात के यहाँ परमात्मा साकार से दोगा, कोशिश करी छुपाने की, सातवें में यहाँ पुरुष लिखना शुरू कर दिया। उस पुरुष को आठवें में जो स्पष्ट है उसका शरीर है पुरुष का, उस पुरुष को ऋग्वेद मंडल नंबर नौ, सूक्त एक, मंत्र आठ में उस पुरुष को उग्र गतियां प्रेरणा करती हैं। अब यहाँ और उग्र गतियां माने जैसे ही हाहाकार माच रहा और परमात्मा ने दास भेज दिया या स्वयं भी आ जाते हैं वो परमात्मा, उस पुरुष को उग्र गतियां प्रेरणा करती हैं, यानी ऐसी परिस्थिति भयंकर बन जाती है जब वो आता है। और भासमान भासमान शरीर को वह पुरुष प्राप्त वह पुरुष प्राप्त होता है। अब पुरुष माने क्या होता है? परमात्मा। इन्होंने यहाँ इसलिए अड़ा दिया, इन्होंने यहाँ इसलिए उलझा दिया कि यहाँ शरीर लिखा है, भगवान लिखना छोड़ दिया, पुरुष लिख दिया। तो उन्होंने पहले ढिंडोरा पीटे रखा था, भगवान निराकार निराकार, सत्यार्थ प्रकाश में भी निराकार। तो आम आदमी ने सोचा भगवान तो निराकार है, यहाँ कोई पुरुष के बारे में बात होगी। अब आगे देखियो, अब ये देखिए यजुर्वेद महर्षि दयानंद ने पुरुष का अर्थ क्या किया है। ये है यजुर्वेद महर्षि दयानंद सरस्वती कृत, प्रकाशक है सर्वदेशी कार्य प्रतिनिधि सभा, दो बटा पाँच, महर्षि दयानंद भवन, रामलीला मैदान, नई दिल्ली से दयानंद सरस्वती कृत। और मुद्रक है प्रिंस ऑफसेट प्रिंटर्स, पंद्रह सौ दस पटौदी हाउस, दरियागंज, नई दिल्ली से। अब इसके चालीसवें अध्याय का अंतिम मंत्र है, अंतिम अध्याय है चालीसवां, इसमें निर्णय दे रखा है। वेद ज्ञान भी वही ब्रह्म दे रहा है, गीता ज्ञान भी ब्रह्म ही दे रहा है। अब ये है चतवालीसवां अध्याय, चालीसवां अध्याय यजुर्वेद का, और यह सत्रहवां मंत्र है। इसमें लिखा है कि हे मनुष्यो, ये काल ब्रह्म बोल रहा है वेद को, हे मनुष्यो, जिस ज्योत स्वरूप रक्षक मुझ से, ये ज्योत स्वरूपी काल है, निरंजन है, अविनाशी यथार्थ कारण के आच्छादित मुख के तुल्य अंग का प्रकाश किया जाता है, जो वह प्राण व सूर्य मंडल में पुरुष माने पूर्ण परमात्मा है, वह तो परोक्ष रूप है, वो तो गुप्त है, पुरुष माने पूर्ण परमात्मा हो गया सिद्ध। अब हम आते हैं ऋग्वेद में, देखिएगा वही ऋग्वेद मंडल नंबर 9 जो अभी आपको दिखाया था, ये यहाँ से प्रकाशित है और ये इसके मुद्रक हैं। ऋग्वेद मंडल नंबर 9 सूक्त नंबर 1 और मंत्र नंबर हम 8 पर आगे। यहाँ इन्होंने पुरुष लिखना शुरू कर दिया बात को उलझाने के लिए। तो उस पुरुष को, उस पूर्ण परमात्मा को, पुरुष माने हो गया पूर्ण परमात्मा, उग्र गतियां प्रेरणा करती हैं। भासमान शरीर को वह पुरुष व परमात्मा पूर्ण ब्रह्म प्राप्त होता है, और जिसमें तीन प्रकार के दूसरों को वारण करने वाला मधुमय शरीर मिलता है। अब देखो, हम यहाँ पर आते हैं ऋग्वेद मंडल नंबर 9 सूक्त 1 मंत्र 9 में। उस अब देखो, सो माने परमेश्वर होता है, 100 जगह लिख रखा है ना, सो माने परमात्मा, ये देखो 100 जगह सो माने परमात्मा, लेकिन यहाँ ना लिखा, पुरुष लिख दिया। यहाँ लिखना था उस पूर्ण परमात्मा को जो शिशुम, जो शिशु रूप में आता है, सब अभी अधन्या धेनवह, धेनु माने गौवें, अभी अधन्या माने पूर्ण रूप से कंवारी बिना दनाई, अधन्या कहते हैं बिना दनाई को, अधन्या जो कभी टच ना की हो सांड ने, अभी अधन्या पूर्ण रूप से बिना दनाई यानी कंवारी, अभी अधन्या माने कंवारी गौवें तृप्त करती हैं उस शिशु रूप में प्राप्त परमात्मा को के परवरिश की लीला, ये समझ लो अभी अधन्या पूर्ण रूप से यानी कंवारी गौवें उसको तृप्त करती हैं, उसकी परवरिश की लीला कंवारी गायों द्वारा होती है। अपने आत्मा वो कितना दयालु है आपके ऊपर, उस परमेश्वर ने ये समय निर्धारित कर रखा है आप सबको पार करने का, और कंप्रोमाइज कर रखा है इस काल ने।
कि कलयुग में आप कितने जीव ले जाना। तो पुण्यात्माओं, जैसे परमात्मा आते हैं, अच्छी आत्माओं को मिलते हैं, उसको ज्ञान से परिपूर्ण करते हैं। उनमें से एक आदरणीय धर्मदास साहिब जी हैं जिनको परमात्मा मिले, आदरणीय गरीबदास साहिब जी हैं जिनको परमात्मा मिले, आदरणीय नानक साहिब जी हैं, आदरणीय मलूकदास साहिब जी हैं, आदरणीय दादू साहिब जी हैं, आदरणीय घीसादास साहिब जी, इनको परमात्मा मिले और इनको रहस्य बताया। उनमें से धर्मदास साहिब जी से जो मिले उन्होंने लिपिबद्ध किया जो वार्ता भगवान से हुई। तब धर्मदास जी परिचित हुए उस लोक से और देखा यह हाल हमारा। तब कहे भगवान आप तो दयालु हो, दया कर दो अपने बच्चों पर, इनको ले चलो वही। तब परमात्मा ने कहा आप देख रहे हो ये काल के दूत कैसे झूठ बोल रहे हैं, ये कहते हैं ब्रह्मा विष्णु महेश अविनाशी हैं और ये सारे आपको दिखा दिया मैंने, ये नाशवान है। तो उसने कहा धर्मदास ने, भगवान फिर क्यों कर बात बनेगी? परमात्मा ने कहा धर्मदास डट जा। तो क्या कहा परमात्मा ने कि मैं मेरे पीछे काल बारह पंथ चलाऊंगा, इसकी मेरी बात हुई थी। इसने कहा था कि बेशक चले जाना तुम कलयुग में जीव निकालने के लिए, उससे पहले तेरे नाम ते बारह नकली पंथ चला दूंगा और अनेक पंथ चलाऊं, यावत जीवों को भरमाऊं। तो परमात्मा ने कहा था यू बारह पंथ चलाओगा और बारहवां पंथ गरीबदास पंथ होगा छुड़ानी वाले का, और उसमें मेरी महिमा की वाणी फिर से प्रकट करवाऊंगा। तब तक ये काल के दूत प्रवेश करके तेरे लिखे हुए इस लेख में कुछ परिवर्तन कर देंगे। तो दोबारा गरीबदास के द्वारा मैं अपनी वाणी लिखवाऊंगा और फिर उसी पंथ में, गरीबदास के पंथ में चल के कलयुग में फिर मैं आऊंगा बिचली पीढ़ी पार करने के लिए। धर्म फिर कहा धर्मदास ने कहा परमात्मा आप कब आओगे कि कलयुग बीच कहते हैं ये जो आज मैं कह रहा हूं ना तेरे को ये वचन, ये उस समय सिद्ध होंगे जब कलयुग बीते पचपन सौ पाचा, तब ये मेरा वचन होगा साचा। कलयुग जब पचपन सौ पांच वर्ष बीत जाएंगे तब ये मेरी बात सच्ची होगी जो मैं आज कह रहा हूं कि फिर ऐसा समय आएगा पूरा विश्व मेरी शरण में आएगा, सब भक्ति करेंगे, बुराई त्याग देंगे, सतयुग जैसा माहौल पूरी पृथ्वी पर लाऊंगा, अपने बच्चों को सुख दूंगा, सतभक्ति दूंगा। और ये अलग अलग बन गए, कोई मुसलमान, कोई हिंदू, सिख, ईसाई, ये सब एक होंगे। ये जितने पंथ मिल गए सारे के सारे बन गए, ये पंथ एक बनेंगे। अब आपको कुछ झलक दिखाते हैं कबीर सागर में।
पुणात्माओं, ये अमृत ज्ञान है और आपके ऊपर मेहरबान है भगवान, सत्कर मान लेना। ऐसा मौसम, गर्मी में भी दुखी हो जाए इंसान, ना गर्मी है ना सर्दी है, रजाई दे रखी अपने बच्चा ताई हैं, खुआ के स्वदेशी घी का माल बिठा दिया अमृत छकाने के लिए। अब सुनो ध्यान तो उस मालिक की बाणी आपको रूबरू कराते हैं। एक पहले तो हम दिखाते हैं वर्तमान में एक इस शिवदयाल जी के द्वारा चलाए हुए राधा स्वामी पंथ से अलग बना हुआ एक पंथ जय गुरुदेव मथुरा में। वो एक पुण्यकर्मी प्राणी है, तुलसीदास साहेब उनका नाम है, जो वर्तमान में मुखिया है, प्रवर्तक है, गद्दी पर बैठा है जय गुरुदेव पंथ मथुरा में। वो सन उन्नीस सौ चौवन से पहले से satsang करता हुआ आ रहा है, आज तक जीवित है वो। ये पुण्यकर्मी प्राणी थे, पूर्व जन्म में कभी परमात्मा के साथ रहे थे इस युग में, और ये भक्ति खूब दृढ़ हुई, पार हुए नहीं, फिर काल के मिल फंस गए। अब इनको नचा रहा है, दुरुपयोग कर रहा है और अपने परमात्मा के बच्चों को मिसगाइड करने के लिए इनका प्रयोग कर रहा है। सन उन्नीस सौ इकहत्तर में इसने एक भविष्यवाणी करी। किसने? जय गुरुदेव पंथ के मुखिया श्री तुलसीदास साहिब ने, जो वर्तमान में गद्दी पर बैठा है। इसने कहा था कि अभी आपको पढ़ कर सुनावांगे उसी के द्वारा। अट्ठाईस अगस्त उन्नीस सौ इकहत्तर में इसने एक स्टेटमेंट दी satsang में कि एक महापुरुष का जन्म एक छोटे से गांव में हो चुका है और वो पूरे विश्व में शांति लावेगा, उसका आदर मानव समाज में सभी मानव करेंगे, इतना बड़ा समर्थन मिलेगा जो आज तक किसी को नहीं मिला। फिर किसी ने पूछा कुछ दिन के बाद कि वो कौन है, कहाँ है, हमें बता दीजिए। तो इसने सात सितंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को फिर स्टेटमेंट दी कि वो अवतार जिसकी लोग प्रतीक्षा कर रहे हैं वो आज बीस वर्ष का हो चुका है। दास का जन्म आठ सितंबर उन्नीस सौ इक्यावन को हुआ, सात सितंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को ये दास पूरा बीस वर्ष का था।
बंदी छोड़ सतगुरु रामपाल जी महाराज जी की जय हो।
अब पढ़ते हैं उनकी ही पुस्तक में लिखी हुई उनके वचन। देखिएगा, पुस्तक है जय गुरुदेव की अमरवाणी भाग दो, जय गुरुदेव की अमरवाणी भाग दो, अब ये देखो एक मंदिर का लटकटवा दिया, ये क्या काम आओगा इसके मरे पाछे। यह देखिए पुण्यात्मा थे, उस समय इनकी दिव्य दृष्टि काम करे थी। अब ये कहाँ से छपी है ये देखते हैं। ये है ये महात्मा जी परम संत तुलसीदास जी, और इनका हाथ में भी कोई रोग लगा हुआ है, पैरों में भी गड़बड़ बता रहे हैं। अब प्रकाशक हैं दिव्या शर्मा, अठासी साकेत कॉलोनी, मथुरा, उत्तर प्रदेश, ये यहाँ से छपी है। और ये कितनी अच्छी आत्मा थे ये तुलसीदास जी। इन्होंने ये इस राधा स्वामी पंथ में ये पहला व्यक्ति देखा हमने जो अपने पीछे दास लिखता है, नहीं तो आज तक किसी ने दास नहीं लिखा। परम संत तुलसीदास जी महाराज। और इसके चेले कहे हैं विश्व को शांति अभी इन्हीं से मिलेगी। <laughs> इनने सौ साल हो गए satsang करते नहीं तो, तो मिली नहीं, दूनी आग लग गई संसार में। अब इन्हीं के द्वारा लिखी हुई पुस्तक की पृष्ठ नंबर 59 पर आते हैं हम, ये देखिएगा 59 पर यानी उनसठ पर शाकाहारी पत्रिका है। और ये 28 अगस्त 1971 को इसने ये स्टेटमेंट दी है, इसमें शाकाहारी पत्रिका में छपी है 28 अगस्त 1971 को। ये देखिए, महापुरुष का जन्म भारत के एक छोटे से गांव में हो चुका है। महापुरुष का जन्म भारतवर्ष के एक छोटे से गांव में हो चुका है। कब? ये 28 अगस्त 1971 को ये कह रहा है, वो उसका जन्म हो लिया, वो जन्म हो चुका है। महापुरुष का जन्म भारतवर्ष के एक छोटे से गांव में हो चुका है और वह व्यक्ति मानव इतिहास का सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति बनेगा। उसे जनता का इतना बड़ा समर्थन प्राप्त होगा कि आज तक किसी को नहीं मिला है। वह महापुरुष नए सिरे से विधान को बनाएगा और वह विश्व के संपूर्ण देशों पर लागू होगा। उसका एक झंडा होगा, उसकी एक भाषा होगी।
बोल सतगुरु रामपाल जी महाराज जी की जय हो।
आप सुन रहे थे जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज जी के मंगल प्रवचन। अधिक जानकारी के लिए विजिट कीजिए हमारी Website www.jagatgururampalji.org। Sant Rampal ji Maharaj ji के शुभ आशीर्वाद से पूरे विश्व भर में 500 से भी ज्यादा नाम दीक्षा केंद्र हैं, जिन पर sant rampal ji maharaj जी द्वारा ऑनलाइन निशुल्क नाम दीक्षा दी जा रही है। अपने नजदीकी नाम दीक्षा केंद्र का पता करने के लिए संपर्क करें 8222880541।